हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप रोज़ाना स्टडी का टाइम निकाल रहे होंगे। मैं अभी John Galsworthy के ऊपर ही वीडियो बना रहा हूँ। आज हम John Galsworthy का नेक्स्ट प्ले प्रिपेयर करेंगे, Windows. मैं आपको टीजीटी की कंप्लीट तैयारी कराऊंगा, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर नहीं किया है तो, और वीडियो को शेयर करना है उस ग्रुप में जिसमें आपके साथ ही तैयारी करने वाले कनेक्टेड हों। कोई फीस नहीं, मैं आपको टीजीटी की कंप्लीट तैयारी कराऊंगा। John Galsworthy का प्ले Windows को परफॉर्म किया गया था रॉयल कोर्ट थिएटर में 1922 में। John Galsworthy ने अपने हर एक प्ले के बारे में कुछ ना कुछ कहा था। इस प्ले Windows के बारे में John Galsworthy ने कहा था, a comedy for idealist and other. ये जो प्ले विंडो है ये कॉमेडी है जो आदर्शवादी लोग और दूसरे लोग हैं। अगर हम पूरे प्ले को पढ़ें तो कहीं से ये कॉमेडी नहीं लगती। प्ले खत्म होता है डिसअपॉइंटमेंट में। करेक्टर्स को देखते हैं, इस प्ले में ज़्यादा करेक्टर्स नहीं है। Geoffrey March liberal minded person है। इन्हें लगता है अगर किसी व्यक्ति ने अपने पास में कुछ बुरा करा है और वो सुधर चुका है तो दूसरे को मौका मिलना चाहिए। John March इनकी वाइफ है। John March अपने हस्बैंड से थोड़ा अलग सोचती हैं। Mary March इनकी डॉटर है। Geoffrey March और Mary March की सोच काफ़ी एक जैसी है। Geoffrey March और John March का बेटा है Johnny March. Johnny March ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करा था। Johnny March की कड़वी यादें हैं, घर में ही रहता है। जो नेक्स्ट करेक्टर है, जो बाहर के करेक्टर हैं, इस परिवार के बाहर के, वो है मिस्टर ब्लाई। ये विंडो क्लीनर है। जहाँ पे ये लोग रहते हैं वहाँ की Windows की सफाई का काम मिस्टर ब्लाई के पास में है। इनकी डॉटर Faith है। Faith Bly मेन करेक्टर है, ये मिस्टर ब्लाई की डॉटर है। Faith 18 साल की है। इसका पास्ट कुछ कड़वा है, अपनी पुरानी यादों से ये बाहर निकल चुकी है। इस प्ले के जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट करेक्टर हैं अगर आपको ध्यान रखने हैं तो वो Johnny March है और Faith Bly है। Johnny March जिसने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करा था, अब घर पे ही रहता है, पोएट बन चुका है और जो कड़वी यादें हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की उसके बारे में लिखता है, सोसाइटी को क्रिटिसाइज करता है। ये करीब आ जाता है Faith Bly की। Faith Bly की भी अपनी पुरानी कड़वी यादें हैं, जेल से अभी अभी बाहर आई है। और जो ये प्ले है ये डिसअपॉइंटमेंट में ख़त्म होता है। प्ले को शुरू करते हैं। जेफरी रिपोर्टर हैं, नॉवलिस्ट हैं और ये समय समय पर जो कोलिशन गवर्नमेंट है, गठबंधन की सरकार है, उसको क्रिटिसाइज करते रहते हैं। Geoffrey March liberal minded person है। इनका मानना है अगर किसी पर्सन ने पहले गलत करा है और वो सुधर चुका है तो उसे मौका मिलना चाहिए। Geoffrey March का बेटा है जॉनी। ये वॉर हॉन्टेड पोएट है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इसने पार्टिसिपेट करा था। अब जो इसकी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की पुरानी कड़वी यादें हैं उसके बारे में ये अपनी पोएट्री में लिखता है।
जॉनी अपनी पोम्स में जो सोसाइटी है, उसके बैंक्रप्सी, उसके खोखलेपन के बारे में भी लिखता है। जॉनी पूरे समय घर पे ही रहता है। मिस्टर ब्लाई जो विंडो क्लीनर है, आसपास के जो घर हैं, उनकी खिड़कियों का साफ करने का काम मिस्टर ब्लाई का है। ये Geoffrey March से रिक्वेस्ट करते हैं कि Geoffrey March उसकी डॉटर को, Faith को एज अ मेड, नौकरानी के तौर पे घर पे रख ले। Faith का अपना पुराना कड़वा पास्ट है, Faith पुरानी यादों से बाहर निकल चुकी है। Geoffrey March और जो उसकी डॉटर है Mary March, ये एक साथ सोचते हैं। इन्हें लगता है कि Faith को मौका मिलना चाहिए, अगर उसके साथ में पास्ट में कुछ बुरा हुआ था और उसने कुछ बुरा करा था और अब वो सुधर चुकी है तो उसे मौका मिलना चाहिए, तो ये तैयार हैं। लेकिन Geoffrey March की जो वाइफ है John March, वो इससे अलग सोचती है। वो नहीं चाहती कि Faith को मेड के तौर पे एम्प्लॉय करा जाए। अब हमें Faith के बारे में पता लगता है, Faith 18 साल की है। Faith ने अपने इलेजिटिमेट बेबी जो था, जो नाजायज़ औलाद थी, उसको मार दिया था। Faith की बहुत कड़वी यादें थीं। Faith का लवर छोड़ के जा चुका था और बेबी जन्म ले चुका था, जिसको उससे मजबूरी में मारना पड़ा। समझ में नहीं आया उसे क्या करा जाए। Faith को फांसी की सज़ा दी गई, लेकिन बाद में उस पर दया दिखाई गई, फांसी की सज़ा टाल दी गई। दो साल तक Faith जेल में ही रही। अब वो रिलीज हो चुकी है। Faith अपनी पुरानी कड़वी यादों से बाहर निकल चुकी है। Geoffrey March और उसकी डॉटर तैयार हो जाते हैं कि Faith को मौका मिलना चाहिए और घर पे वो उसे एज अ मेड एम्प्लॉय कर लेते हैं। Faith को बुलाया जाता है। Faith से पूछते हैं ऐसा उसने क्यों किया। Faith कहती है, I did not want to kill the baby, मैं बेबी को मारना नहीं चाहती थी। वो कहती है आगे, I wanted to save it from living, मैं उसे जीवित रहने से बचाना चाहती थी। तो यहाँ पर Faith एक कड़वी बात कहती है, Faith का बच्चा इलिजिटिमेट था, अगर वो जन्म लेता तो आगे उसे बहुत ही दिक्कत होती। यहाँ पे हमें पता लगता है Geoffrey March का जो बेटा है जॉनी, जिसने वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में पार्टिसिपेट करा था और जो पुरानी यादें थी वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की, शेल शॉक जो बमबारी हुई थी, उससे वो अभी भी परेशान है। पोम्स लिखता है घर पे बैठकर। उसे Faith पर दया आ जाती है Johnny March को। Johnny March को ऐसा लगता है जैसे वो परेशान है पुरानी कड़वी यादों से, जो बमबाजी हुई थी और जब वो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में घिर गया था। यही सब कुछ तो उस लड़की Faith के साथ में हुआ लाइफ में। Faith की भी पुरानी कड़वी यादें, Faith ने भी अपने बच्चे को मजबूरी में मारना पड़ा। इस वजह से Johnny March और जो ये अभागी लड़की है Faith, ये दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। यहाँ पे जो मदर है Johnny March की, उसे कुछ एहसास हो रहा है कि गड़बड़ होने वाली है। उसे लगता है ये जो लड़की Faith है ये एक अपशगुन है, बुरी है और जरूर ये कुछ ना कुछ गड़बड़ कर सकती है घर में।
एक दिन जब Johnny March और Faith साथ में होते हैं तो कुक उन्हें किस करते हुए देख लेता है। कुक इस बारे में Johnny March की मदर को बतलाता है। Johnny March की मदर बहुत गुस्सा है, उसे यकीन हो चुका है कि Faith ने अपने प्यार के जाल में उसके बेटे को फंसा लिया है। Faith से पूछा जाता है, Faith जो अपनी पुरानी कड़वी यादों से निकल चुकी थी और जिसे अब लग रहा था कि शायद उसकी खुशियाँ जो हैं वो Johnny March में है, अब उसे समझ में आ जाता है कि उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। Faith गुड बाय कहकर परिवार से अलविदा कहकर चली जाती है। यहाँ पर मिसेज मार्च कुछ कड़वी बातें कहती हैं। मिसेज मार्च कहती हैं कि लोग नहीं चाहते सेव होना, लोग नहीं चाहते कि उन्हें बचाया जाए, उनकी मदद करी जाए, लोग चाहते हैं कि उन्हें प्यार किया जाए, लोग फायदा उठाते हैं दूसरों का। इसके अलावा मिसेज मार्च एक चीज़ और कहती हैं कि लोग ऐसे नहीं हैं जैसा तुम समझते हो। तो यहाँ पे मिसेज मार्च अपने हस्बैंड और जो अपनी डॉटर हैं जो Faith को सपोर्ट कर रहे थे उनको क्रिटिसाइज करते हुए कहती हैं। यहाँ पे कुक जो कुछ हो रहा है उसको देख रहा है, वो इस सिचुएशन के बारे में कमेंट करता है। प्ले डिसअपॉइंटमेंट में ख़त्म हो जाता है। Johnny March जो बहुत ज़्यादा Faith से प्यार करने लगा था, जिसको अपनी परेशानियां और Faith की परेशानियों में समानता नज़र आ रही थी, Faith से उसे मजबूती मिली थी, वहीं Faith को भी Johnny March में सपोर्ट मिला था। Faith अब छोड़ के जा चुकी है। इसी के साथ प्ले खत्म होता है। यहाँ पे कुछ एमसीक्यूज हैं, देखते हैं आपको कितना समझ में आया। First question, who is a freelance writer in Windows by Galsworthy? Galsworthy के प्ले Windows में फ्रीलांस राइटर कौन है, रिपोर्टर कौन है? फ्रीलांस जो होता है जो किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में काम नहीं करता और फ्रीली काम करता है। तो यहाँ पे जो फ्रीलांस राइटर रिपोर्टर है वो Geoffrey March है। Second question, who killed her child in the play Windows? Windows में किसने अपने बच्चे को मारा था? तो यहाँ पे Faith है। Next MCQ, who served in the First World War and fell in love with Faith? First World War में किसने पार्टिसिपेट करा था और कौन Faith से प्यार करने लगा था? तो इसका आंसर है Johnny March. Johnny March और Faith इस प्ले के सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं। आप अगर चाहो तो केवल ये दो नाम ही ध्यान रखिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे तरीके से ये प्ले समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में स्टूडेंट्स।